हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आप सभी का स्वागत है फिर से एक नई वीडियो में। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। आज हमारे पास है हिंदी की worksheet. Worksheet नंबर है 43। विषय और थीम है दादी की कहानियाँ। कभी ना कभी भाई दादी से, नानी से, मम्मी से आपने कहानियाँ तो ज़रूर से ज़रूर सुनी होंगी। सप्ताह है हमारा आठवां, डेट है 10 तारीख यानी 10 मार्च। देख लेते हैं, स्टार्ट कर लेते हैं किस तरह की क्वेश्चन रहने वाले हैं और किस तरह की कहानी भाई सुनने को मिलेगी और क्या-क्या सीख हमें इससे मिलने वाली है। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। नमस्ते प्यारे बच्चों, आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ और खुश होंगे। बच्चों, जब हम अपनी दादी से कहानी सुनते हैं तो हमें बड़ा आनंद आता है। दादी हमें तरह तरह की कहानियाँ सुनाती हैं। आइए आज हम दादी की सुनाई हुई एक प्राचीन कहानी पढ़ते हैं। प्राचीन भाई मतलब होता है बहुत पुरानी समय की, ठीक है। क्या होता है प्राचीन मतलब? बहुत पुराने समय की, ठीक है, यानी बहुत पहले की कह सकते हैं इसको। एक जंगल में एक सांप रहता था और इसकी कहानी का नाम क्या है भाई? घमंडी सांप। कैसा सांप है भाई? घमंडी सांप। एक जंगल में एक सांप रहता था, वह रोज गांव गांव आकर लोगों को डराता था, ठीक है। गांव में आकर क्या करता भाई? लोगों को डराता था। ऐसा करके सांप बहुत आनंद आता था और वह घमंड करता था कि वह कितना ताकतवर है, ठीक है। क्या था भाई? ये देखो, ये सांप है भाई और ये बहुत ही खतरनाक और घमंडी। ये लोगों को क्या करता है भाई? गांव जाकर डराता है और वह उस बहुत और उस खुश और होता है, खुशी होती है उसको। वह घमंड करता है, वह कितना ताकतवर है। सांप से परेशान होकर लोग एक सपेरे के पास उपाय के लिए गए। क्या हुआ भाई? सांप से परेशान होकर लोग सपेरे के पास उपाय के लिए गए। सपेरे ने कहा कि कल वह इसका कोई ना कोई हल जरूर निकाल देगा। भाई सपेरे के पास गए, वो तो सबको डराता था, तो उसने कहा भाई कल ना इसका मैं जरूर से जरूर हल निकाल दूंगा। अगले दिन जब सांप आया तो सभी गांव वाले डरकर भाग गए, लेकिन सपेरा एक बड़ी सी टोकरी लेकर वहीं खड़ा रहा, ठीक है। सांप जैसे ही पास आया, सपेरे ने टोकरी उस पर रख दी। अब सांप डर गया और सपेरे से कहने लगा, मुझे छोड़ दो, अब मैं गांव कभी नहीं आऊंगा। सपेरे ने उस पर दया करके उसे जाने दिया। अब सांप जंगल में ही रहता है और कभी गांव नहीं आता है, ठीक है भाई। देखो, ये देखो, सब मिलके कहाँ कहाँ गए? सपेरे के पास। ये देखो, इस गुड़िया को, बेचारी छोटी बच्ची को कैसे डराया इसने। सब लोग परेशान हो गए, सब लोग गए सपेरे के पास। जैसे महात्मा जी ये सपेरे हैं और ये आए भाई, क्या किया इन्होंने? उसको बंद कर दिया भाई, ठीक है। सांप को टोकरी में बंद कर दिया। अब सांप को ये देखो इसके ऊपर बैठ गए। फिर क्या हुआ? सांप डर गया, रोने लगा, बोले बाबा जी, सपेरे जी मुझे माफ़ कर दो। और क्या हुआ भाई, वो तो डर के मारे उनसे छोड़ दो छोड़ दो कहने लगा। फिर बोला मैं गांव कभी नहीं आऊँगा। फिर क्या हुआ? देखो भाई, ये सांप जंगल में चला गया। अब वो जंगल में ही रहता है और कभी गांव नहीं आता है। बच्चों, क्या हमें किसी चीज़ पर घमंड करना चाहिए? घमंड का क्या परिणाम हो सकता है हमें? तो यहाँ लिखेंगे भाई, हमें कभी भी घमंड नहीं करना चाहिए, क्योंकि इसका परिणाम हमेशा बुरा होता है। ठीक है, बुरा होता है या बेकार होता है, क्योंकि घमंड से किसी का भी भला नहीं हुआ है। चलिए देख लेते हैं, आगे बढ़ते हैं भाई। आगे हमसे पूछी जाएगी, चित्र दे, दे रखा है, ये मछली वाली स्टोरी पहले भी आ चुकी है। प्यारे बच्चों, साथ दिए गए चित्र को ध्यान से देखिए, आपको क्या लगता है कि चित्र में दिख रही मछलियां क्या बातें कर रही होंगी? अनुमान लगाकर उनके संवाद यानी बातचीत को ऊंची आवाज़ में बोलिए और अपने अध्यापक अध्यापिका को बताना भी है। तो ये कह रही है इससे, सुनो सुनो भाई। तो दूसरी मछली कह रही है, दूसरी मछली कह रही है सुनो सुनो सुनो, है ना, सुनो, है ना। तो ये कह रही है सुनो भाई, एक मिनट रुकना है ना। तो ये कह रही है भाई उससे, सुनो भाई सुनो, आप सुनो सुनो, आप इतने उदास क्यों हो? ठीक है, ये जो जो है ना, ये किनारे से जा रहा है बेचारा, तो वो मछली कह रही है सुनो भाई आप इतने उदास क्यों हो? ठीक है, तो ये ये चीज़ कह रही है ये मछली इनसे। चलिए, तो इस तरीके से ये दो मछली आपस में बात कर रही है। आदमी जो बाहर से जा रहा है तो एक मछली कह रही है सुनो भाई आप इतने उदास क्यों हो, दूसरी मछली क्या कह रही है आप इतने उदास क्यों हो। इस तरीके से ये हमारी जो कहानी है हिंदी की बहुत आसानी से आपको उम्मीद करता हूँ अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो जल्दी से लाइक कर देना और और कुछ अच्छा लगा हो तो कमेंट करके भी बता सकते हैं। कुछ नहीं समझ में आया तो भी आप कमेंट कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।